हैं। अगर आपका साइकिल में इस तरह का व्हील अलाइनमेंट हो जाता है तो आप जो है इजीली अपने से बना सकते हैं। इससे पहले बताना चाहेंगे गाइस, आपके पास किसी भी कैटेगरी का कैसा भी साइकिल हो गाइस, अलॉय व्हील्स वाली गाइस, जैसा कि देख पा रही है हमारा अलॉय व्हील्स वाली साइकिल है। सो हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल RAJU G में। सो गाइस, जैसा कि ये साइकिल आप देख पा रहे हैं गाइस, तो ये साइकिल में गाइस व्हील अलाइनमेंट हो चुका है। तो चलिए हम आप लोग को दिखाना चाहेंगे गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए कितना ज़्यादा व्हील अलाइनमेंट बता रहा है गाइस। तो व्हील अलाइनमेंट गाइस हम बिना टायर और ट्यूब खोले हुए गाइस ये साइकिल का बनाने वाले हैं। किस तरह से बनाना है, कैसे बनेगा, आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बहुत ही अच्छी तरह से और स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। अगर आपका साइकिल में इस तरह का व्हील अलाइनमेंट हो जाता है तो आप जो है इजीली अपने से बना सकते हैं। तो चलिए आप लोग का कीमती समय ज़्यादा ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग को अच्छे से बताते हैं और दिखाते हैं। इससे पहले बताना चाहेंगे गाइस, आपके पास किसी भी कैटेगरी का कैसा भी साइकिल हो गाइस, अलॉय व्हील्स वाली गाइस, जैसा कि देख पा रही है हमारा अलॉय व्हील्स वाली साइकिल है गाइस। तो अलॉय व्हील्स का जो रिम होता है गाइस, वो आपका easily wheel alignment rim tal easily बन जाता है गाइस, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है बिना टाइट टू खोले हुए। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं किस तरह से बनाना है। सो गाइस, व्हील अलाइनमेंट बनाने के लिए सबसे पहले बताना चाहिए कौन सा टूल्स का जरूरत पड़ेगा गाइस। तो एक आपको जो है गाइस इस तरह का नेपाल स्पैनर का जरूरत पड़ेगा गाइस, इसे नेपाल रिंच बोला जाता है, ठीक है गाइस। जैसा कि देख पा रहे हैं, अगर आपको साइकिल शॉप में नहीं मिलता गाइस, ऐसे तो साइकिल शॉप में आसानी से मिल जाना चाहिए, अगर नहीं मिलता है तो ऑनलाइन के नीचे डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दिए गाइस, जाकर के चेकआउट कर सकते हैं, अगर अच्छा लगे तो खरीद भी सकते हैं। सो गाइस, तो सबसे पहले हम आप लोग को दिखाना चाहेंगे ये व्हील का गाइस, फ्रंट व्हील जैसा कि ये साइकिल का देख पा रहे हैं। तो इसका स्पोक देखिए गाइस कितना ज़्यादा लूज बता रहा है, ये देखिए गाइस, जैसा कि देख पा रहे हैं, ये देखिए, यानी सारा स्पोक गाइस इसका लूज बता रहा है। तो गाइस तो बताना चाहेंगे इतना स्पोक लूज होने का क्या रीज़न है गाइस। मेन रीज़न, जब हम साइकिलिंग करते हैं गाइस, जब हम साइकिल को चलाते हैं गाइस, तो व्हीली स्टैंड हम करते हैं गाइस, व्हीली स्टैंड करने का वजह से इतना ज़्यादा स्पोक लूज हुआ है गाइस, ठीक है। अगर हम व्हीली स्टैंड नहीं करते गाइस तो इतना ज़्यादा लूज नहीं होता है। और भी तरह का रीज़न होता है गाइस, जैसे आप स्पीड में साइकिल को चला रहे हैं, गड्ढा गुड्ढी में कुदका दिए गाइस, तो उसमें भी आपका जो है स्पोक लूज होता है, ठीक है। तो पहले हम स्पोक को टाइट करेंगे। तो जैसा कि देख पा रहे हैं गाइस, तो आपको स्पोक टाइट करने के लिए क्या करना पड़ेगा इस नेपाल रिंच को इस तरह से लगाना है, ठीक है गाइस, जैसा कि देख पा रहे हैं, ये देखिए। और इस तरह से गाइस आपको नेपाल को घुमाना है, ये देखिए इस तरह से, ठीक है गाइस, यानी एक बार इस तरह से घुमाना है, पूरा नहीं आधा घुमाना है, ये देखिए इस तरह से आधा घुमाते हुए गाइस सारा स्पोक को आपको इस तरह से टाइट कर लेना, ठीक है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए। तो चलिए हम फटाफट सारा स्पोक को टाइट कर लेते हैं, उसके बाद फिर आप लोग को आगे दिखाते हैं और बताते हैं।
सो गाइस सो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं हम सारा स्पोक को अच्छे से मिला मिला के टाइट कर लिए गाइस, ठीक है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और टाइट भी हो चुका है गाइस। लेकिन गाइस बताना चाहेंगे जो स्पोक सबसे ज़्यादा लूज बताएगा गाइस वो स्पोक को आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइट करना है, जो स्पोक आपको कम बताएगा वो स्पोक को थोड़ा सा टाइट करना है, यानी एक लेवल में सारा स्पोक को आपको टाइट कर लेना है। और एक चीज़ बताना चाहेंगे गाइस, अगर स्पोक टाइट नहीं हो रहा है गाइस तो स्पोक आपका टूटना नहीं चाहिए, ठीक है गाइस। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर घासलेट ऑयल होगा या फिर तारपिन ऑयल होगा, ठीक है गाइस, तो आपको क्या करना, सबसे पहले नेपल में अच्छे से आपको जो है घासलेट ऑयल दे देना है या फिर तारपिन ऑयल दे देना है। उसके बाद आपको ये प्रोसेस को करना है, ठीक है गाइस, स्पोक टाइट वाला प्रोसेस को। तो उसमें क्या होगा कि फूल जाएगा और इजीली आपका टाइट हो जाएगा। तो हमारा न्यू साइकिल है गाइस, तो ऐसा कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं हुआ, नहीं तो हम आप लोगों को घासलेट ऑयल डाल करके दिखा देते हैं। और गाइस इसमें देखिए हम टाइट ट्यूब भी नहीं खोले गाइस और हवा भी नहीं निकाले, क्योंकि गाइस ये आपका जो आलोई का रिम होता है डबल बॉल वाली गाइस, तो ट्यूब जो है गाइस सामने की ओर रहता है गाइस, यहाँ तक रहता ट्यूब, ठीक है गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ तक ट्यूब रहता है, इसका आगे तक ट्यूब नहीं रहता, नेपल इस जगह में रहता है, इसलिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है पंचर होने का गाइस, ठीक है। इस तरह से गाइस सारा स्पोक को आपको टाइट कर लेना है अच्छे से, जिस तरह से हम आप लोग को बताएं। अब हम आप लोग को दिखाते हैं कि व्हील अलाइनमेंट कितना कम हुआ है या फिर उतना ही है। सो गाइस ये देखिए गाइस, और जितना व्हील अलाइनमेंट पहले था गाइस उतना ही व्हील अलाइनमेंट बता रहा है स्पोक टाइट करने के बावजूद भी गाइस, ठीक है। तो अब चलिए हम आप लोग को बताते हैं कि व्हील अलाइनमेंट किस तरह से बनाना है गाइस। और एक चीज़ बताना चाहेंगे गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं व्हील अलाइनमेंट देखिए गाइस इसका, ठीक है गाइस, तो इसका आपका साइड व्हील अलाइनमेंट बता रहा है गाइस, ठीक है, साइड आपका बता रहा है, जंप नहीं बता रहा गाइस। अगर आप स्पोक कम बेसी टाइट कर देंगे गाइस, स्पोक अगर आपका लूज है साइकिल का, जैसा कि हम आप लोग को दिखाएं फर्स्ट में, तो व्हील जो है गाइस आपका जंपिंग का प्रॉब्लम बताएगा, ठीक है गाइस, रिम आपका जंप हो जाएगा, इस तरह से जंप करेगा, साइड का भी रहेगा और जंप भी रहेगा। तो एक लेवल में आपको सारा स्पोक को मिलाना है। सो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं हम व्हील को घुमाए गाइस, और यहाँ पर उंगली रखे हुए गाइस, ठीक है, इस तरह से आपको उंगली रखना है और देखना है गाइस, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर हमारा फॉल्स जा रहा है गाइस, ठीक है, उधर में हमारा फॉल्स जा रहा है, यानी गाइस हमारा जो है लेफ्ट साइड में फॉल्स बता रहा है। ये देखिए, ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए गाइस, ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस जगह में फॉल्स बता रहा है गाइस, ठीक है, ये देखिए इस जगह में फॉल्स बता रहा है। तो आपको क्या करना है, ये देखिए यहाँ से जो है गाइस, यहाँ से फॉल्स हट रहा है गाइस इस जगह से, ठीक है, ये स्पोक से, तो ये स्पोक को पकड़ना है और इस तरह से आपको देखना है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर देखिए पूरा हमारा कंप्लीट हो गया गाइस, इस जगह में जो गाइस फॉल्स हट गया, ठीक है, यानी गाइस एक दो तीन चार पाँच, पाँच स्पोक जो है गाइस हमें राइट साइड वाला टाइट करना पड़ेगा, ठीक है गाइस। पाँच स्पोक टाइट होगा या फिर छः स्पोक टाइट होगा या फिर दो स्पोक टाइट होगा या फिर तीन स्पोक टाइट होगा, ठीक है गाइस, ये आपको अपना हिसाब से देखना पड़ेगा, जितना ज़्यादा फॉल्स जाएगा उतना ज़्यादा स्पोक टाइट होगा। तो चलिए हम फटाफट ये पांचों स्पोक को टाइट कर लेते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड वाला जो स्पोक रहेगा इस अगर ज़्यादा टाइट रहेगा तो उसे भी आपको थोड़ा सा लूज करना है, माइनर, ठीक है, राइट साइड वाला स्पोक को टाइट करने के बाद। तो ये देखिए इधर में आपका जो है एक ये हो गया आपका दो, ये हो गया आपका तीन और ये हो गया आपका चार और ये हो गया आपका पाँच। पाँचवा स्पोक गाइस बहुत ज़्यादा लूज था, ठीक है। और देखते हैं अपोजिट साइड वाला, तो अपोजिट साइड वाला गाइस थोड़ा सा बता रहा था, हल्का सा माइनर हम लूज करेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए माइनर एकदम करना है गाइस, ठीक है, ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है गाइस। इस तरह से जो है गाइस ये हमारा क्लियर हो गया। उसके बाद हम घुमा करके देखेंगे इस तरह से। सो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं व्हील अलाइनमेंट कम हो चुका है गाइस, ठीक है, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो ये देखिए गाइस, आप जो व्हील अलाइनमेंट बता रहा है गाइस राइट साइड में सट रहा है, ये देखिए राइट साइड में सट रहा है गाइस और लेफ्ट साइड में हमारा फॉल्स जाएगा। ये देखिए हम आप लोग दिखाते हैं, ये देखिए हमारा लेफ्ट साइड में फॉल्स जा रहा है, ठीक है गाइस। तो इस तरह से आपको मिला मिला के देख लेना गाइस, ठीक है। यानी गाइस बताना चाहेंगे अगर आपका राइट साइड में सटेगा गाइस तो लेफ्ट साइड का स्पोक टाइट होगा, अगर आपका जो है लेफ्ट साइड में सटेगा गाइस तो राइट साइड का स्पोक टाइट होगा, ठीक है गाइस। एक और चीज़ बता रहे हैं, अगर आपका राइट साइड में फॉल्स जाएगा गाइस लेफ्ट साइड से, ठीक है, तो आपका लेफ्ट साइड का स्पोक टाइट होगा। अगर आपका राइट साइड से फॉल्स जाएगा गाइस तो आपको राइट साइड का स्पोक टाइट होगा, ठीक है। ये चीज़ को ध्यान देते हुए गाइस आपको व्हील अलाइनमेंट अच्छे से बना लेना है। तो देखिए गाइस अब हम आप लोग को दिखाते हैं। ये देखिए गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं ये हमारा राइट साइड में सट रहा है, ठीक है। ये देखिए राइट साइड में इस यहाँ पर सट रहा है, ठीक है। तो वही प्रोसेस हम करेंगे गाइस जो प्रोसेस हम आप लोग को बताएं। ये देखिए यहाँ से सट रहा है तो एक स्पोक को पकड़ लिए और यहाँ पर हमारा क्लियर बता रहा है गाइस, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्लियर बता रहा है ये स्पोक से, ठीक है गाइस, यानी राइट साइड वाला, ठीक है गाइस। हम राइट साइड का स्पोक को पकड़े हैं तो यहाँ से हो जाएगा गाइस एक दो तीन और चार, ठीक है गाइस। यानी वो लेफ्ट साइड का स्पोक आपका आ रहा है दो और एक तीन स्पोक आ रहा है लेफ्ट साइड का, ठीक है गाइस। और राइट साइड का आपका आ रहा है एक दो तीन चार, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, चारों स्पोक को माइनर लूज करेंगे गाइस और लेफ्ट साइड का जो स्पोक है गाइस तीनों, ये तीनों स्पोक को हम टाइट करेंगे, ठीक है गाइस। इस तरह से आपको देख करके करना। चलिए फटाफट कर लेते हैं, व्हील अलाइनमेंट बना लेते हैं, फिर आप लोग को आगे दिखाते हैं और बताते हैं। सो गाइस ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारा तीनों स्पोक जो है गाइस ये आपका टाइट हो गया और इधर वाला चार स्पोक गाइस हम लूज कर देंगे, जैसा कि आप लोग देखा। आप देखिए गाइस हम मिलाते हैं तो ये देखिए गाइस व्हील अलाइनमेंट एकदम क्लियर हो चुका है गाइस, माइनर है। चलिए माइनर भी मिला देते हैं। तो जिस तरह से हम आप लोग को दिखाएं और बताएं गाइस उस तरह से मिलाना है। तो चलिए माइनर वाला भी व्हील अलाइनमेंट हम कंप्लीट कर लेते हैं गाइस। तो माइनर वाला व्हील अलाइनमेंट किस तरह से करना है गाइस, जैसा कि देख पा रहे हैं माइनर का मतलब थोड़ा सा सटेगा गाइस, तो थोड़ा सा जहाँ सटेगा गाइस वहाँ पर आपका जो है एक या दो स्पोक का खेला रहेगा, ठीक है। लेफ्ट साइड का स्पोक को आपको टाइट करना है, अगर लेफ्ट साइड में आपका फॉल्स जा रहा है और राइट साइड वाला स्पोक को आपको माइनर लूज करना है, ठीक है। अगर स्पोक ज़्यादा टाइट रहेगा तो लूज करना है माइनर, वरना नहीं करना है, ठीक है। नहीं तो आपको लेफ्ट साइड का स्पोक को सिर्फ टाइट करना है बस, ठीक है गाइस। तो इस तरह से आपको जो माइनर वाला देख करके मिला लेना है, ठीक है गाइस। तो चलिए हम फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आप लोग को लास्ट में दिखाते हैं और कुछ बताएंगे भी आप लोग को।
सो गाइस ये देखिए एक साइड का स्पोक सिर्फ हम टाइट किए गाइस, क्योंकि माइनर था और इधर वाला स्पोक हमारा लूज नहीं था गाइस, इसके लिए इधर वाला स्पोक हमारा टाइट नहीं था गाइस, इसके वजह से, ठीक है। ये देखिए ज़रा सा और है और यहाँ पर हल्का सा है एकदम। तो हम क्या करेंगे गाइस, इधर में हमारा जो सट रहा था तो हमारा लेफ्ट साइड वाला स्पोक टाइट होगा गाइस, और राइट साइड वाला देख लेते हैं वो हल्का सा होगा गाइस लूज, ज़रा सा एकदम माइनर होगा क्योंकि टाइट ज़्यादा है, इस तरह से बस हो गया गाइस, ठीक है। ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यानी गाइस एकदम आपको माइनर करना है, ज़्यादा नहीं। उसके बाद गाइस अपोजिट साइड से आपको देख लेना, ठीक है। यानी रिम का जो है गाइस दोनों ही साइड से आपको व्हील अलाइनमेंट बनाना है, ठीक है गाइस, इस तरह से। तो हम जो है लेफ्ट साइड से मिला लेते हैं एक बार। ये देखिए लेफ्ट साइड में थोड़ा सा बता रहा है गाइस व्हील अलाइनमेंट इस जगह में, तो इधर से भी कंप्लीट कर लेते हैं एकदम अच्छे से। ये देखिए थोड़ा सा और बता रहा है। सो गाइस ये देखिए हमारा व्हील अलाइनमेंट एकदम कंप्लीट हो गया गाइस। तो चलिए आप लोग को हम नज़दीकी से दिखाते हैं। सो गाइस ये देखिए व्हील अलाइनमेंट जरा सा भी नहीं बता रहा गाइस, Rim tal जरा सा भी नहीं बता रहा। जिस तरह से बताएं गाइस उस तरह से आपको बना लेना गाइस, एकदम ईजिली बन जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन गाइस लास्ट और आखिर में हम आप लोग को एक चीज़ क्लियर करना चाहेंगे गाइस, अगर आपका साइकिल का व्हील अलाइनमेंट है गाइस और स्पोक लूज है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, घासलेट ऑयल गाइस आपको निप्पल में यहाँ पर ही गाइस अच्छे से आपको सभी निप्पल में दे देना है स्पोक का गाइस। इससे क्या होगा कि एक भी स्पोक आपका टूटेगा नहीं गाइस साइकिल का व्हील का। अगर स्पोक टूट जाता गाइस व्हील अलाइनमेंट बनाते समय तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा गाइस। और जैसा कि देख पा रहे गाइस अलॉय व्हील्स का जो स्पोक होता है गाइस वो अल्टर साइज होता है, ठीक है, वो साइज का स्पोक बहुत ही कम मिलता है, इसके वजह से कोई कोई साइकिल शॉप में आपको मिलेगा भी नहीं। इसीलिए गाइस व्हील अलाइनमेंट आपको हिसाब से बनाना है और स्पोक को आपको हिसाब से टाइट करना है। व्हील अलाइनमेंट तो गाइस आप अच्छे से बना लेंगे, लेकिन गाइस स्पोक एक भी टूटना नहीं चाहिए। तो जिस तरह से जिस प्रोसेस के साथ में हम आप लोग को बताएं उस तरह से गाइस आपको व्हील अलाइनमेंट बना लेना एकदम ईजिली हो जाएगा गाइस, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा जिस तरह से हम आप लोग को बताएं। अगर आपको एक बार में ये वीडियो को नहीं समझ में आ रहा तो आप दोबारा वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं और ज़्यादा बेटर तरीका से आप ये चीज़ को समझ जाएंगे। इस तरह से आपको फ्रंट व्हील का बताएं गाइस, सेम प्रोसेस आपका रहेगा इस रियर व्हील का, दोनों ही व्हील का आप सेम प्रोसेस के साथ में व्हील अलाइनमेंट बना सकते हैं जिस तरह से हम आप लोग को दिखाएं और बताएं। आशा करता हूं मैं आप लोग को अच्छे से बता दिया हूं कि व्हील अलाइनमेंट किस तरह से बनेगा गाइस अलॉय व्हील्स वाली। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।